दोस्तों लिबीडो या सेक्स ड्राइव जिसे कहते हैं इसके बारे में बातचीत करना कई लोगों के लिए बहुत ही अजीब हो जाता है कई लोग इसके बारे में बात नहीं कर पाते लेकिन ये एक बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है जो पेशेंट्स डिसकस नहीं करना चाहते लेकिन सब अलमॉस्त बहुत सारे लोगों को ये drive after an age लेकिन कई सारे लोगों को ये पहले ही हो जाता है कम sexual इच्छा, sex की इच्छा कम हो जाती है और जी नहीं किसी भी प्रकार के operation के बाद, vesectomy हो जाए या tubectomy हो जाए, tubal ligation हो जाए इसके बाद में sexual drive या इस तरीके की कोई भी कमी नहीं आती है, ठीक है? कमी क्यों आती है उसका कारण समझना हमें जरूरी और ये नैच्छरल चीज भी है कि आपके sex hormones या आपकी sexual life जितनी active होगी उत्रीच्छा होगी, और जब कारण इस तरीके के होते हैं, psychological कारण हम जादा होते हैं इसके ना कि कोई physical कारण और इन ही चीजों के बारे में आध हम बात्चीत करेंगे और इसके इलाज के बारे में बात्चीत करेंगे कि obviously देखे अगर किसी चीज का cause ही psychological है तो उसका इलाज भी थोड़ा psychological तो होगा है, obviously. अगर हम बात करें, libido यहने के sex की इच्छा, men में, आदमियों में क्यों कम हो जाती है, number one is a physical issue, physical issue यहने not in there, वहाँ पर physical issue नहीं, obviously चोट लगने पे, testis पे कोई घाव आ गया, infection हो जाता है, लेकिन जो most common reason है वो है उनका वजन, मोटे हो जाने के बाद, वजन बढ़ जाने क इच्छा कम हो जाती है, diabetes, hypertension, cholesterol, यह सारी चीज़ें आपके erection पर effect कर सकती है, erection problem के साथ sex की इच्छा कम हो सकती है, libido कम हो सकता है, और यह basically हो कर जाएगा, कैसे होगा, number one, low energy, आपके अदर energy ही कम होगी, इच्छा कहां से आए, right, low energy, low energy, उसके बाद low self-esteem, self-esteem कम हो जाती है और यह बहुत जादा significantly आपका interest, libido, इच्छा मार देती है, right, और काफी सारे cases में simple सा treatment है, diet, exercise, और medical management, BP sugar का और cholesterol का, तो उसके करने से ठीक हो जाएगा, दूसरी बड़ी problem जो males में आती है, वो है pornography, जी हाँ, porn बहुत बड़ा कारण है, बड़ा role है, कई लोग उसके पीछे पड़े हुए हैं, कि भी यह इसी के वज़े से सब कुछ होता है, right, और कई बार porn actual reason भी है, कई relationships के बीच में आ जाता है, porn यहने adult movies, blue films जो होती है, basically क्या हो जाता है, यह एक तरीका pseudo low libido, pseudo यहने actual libido नहीं है, बट पहले ही libido कम होगे, actual low libido, actual sex की इच्छा कम नहीं होगे, आपको लगेगा कि कम होगे कुछ सबाइ के लिए, this is like that, porn के वज़े से, क्योंकि आपका interest कम हो जाता है, right, मतलब आप उस चीज में interest है, आपका interest तो है, basic चीज समझो, जैसे कई लोग बोलते है, कि मुझे इसमें मजा नहीं आता है, मुझे उसमें मजा आता है, समझे बात मुझे इसमें मजा नहीं है, मुझे इसमें मजा नहीं है, ऐसा तो है नहीं कि सेक्स की इच्छा नहीं है, है, सेक्स में मजा नहीं है, है, लेकिन उनका exposure एक चीज से दूसरी चीज, दूसरी से तीसरी चीज, हजारों चीजों को देख देखके, उनके कुछ चीज से फिक्स इसा करेंगे और नहीं सो जा रहा रहा है अजिसरी फिर्ज़ लोगों कि विल्कुल गजा बाइटेड हो जाता है और शुड़ी डीटेड हो जाते हैं काई लोग और अन्रियलिस्टिक एक्सेश्टेशन रखने लग जाते हैं पॉन नोवीज में तो सारी की आईडियल लड़कियों को ये बिलकुल मान लीजे अब सराहूर परी गोरी चिट्टी एकदब पतली सेक्षी लड़कियों को रखा जाता है आपको फिर इच्छा होती है कि नहीं हमारी भी जो पार्टनर होगी वो सेक्षी चाहे आप कितने भी बद सूरत कितने भी भद्दे दिख रहे हो फीमेल का भी ऐसी होता है एक अन्रियलिस्टिक आपका एक्सपेक्टेशन आ जाता है कई बार उससे एंकांटर जो अगर मानी जे इंटिमेट एंकांटर होता है वो उसमें नेगेटिव सेक्शुल बहेवियर दाने शुरू हो सकते हैं इस पॉनोग्राफी इस बाद इन्सुरेंस आपको बचाना होगा थार्ड थिंग हीर जो मेन और विमन जो में में होता है लॉस ओफ इंटिमसी अगर कई कुछ पहले अक्टिव थे सेक्शुल एक्टिव फिर इनक्टिव हो गए तो कई टाइम तक इनक्टिव होने के आप व्यस्थ हो गए करियर स्पोर्ट्स टीम कोई एक्ट्रा करिकुलर एक्टिविटी कोई जीम एकदम कुछ ना कुछ आप करने लगकर आपका ध्यान जो है सेक्स के तरफ से हड़ गया तो उसके वज़े से भी आपका इच्छा ने लो लिबीडो होता जाएगा तो यह आपके चलके ऐसी चीज़े आ जाती है इस नोट अबाउट रिलेशनशिप इंटिमसी सेक्ष्ट इस बेसिकली जस्ट रिक्वायर एफर्ट्स आपके खुद के एफर्ट्स आपका खुद का समय और आपकी इच्छा जाग जाएगी इगी फोर्थ प्रॉब्लम इस मेडिसि दौइयां कई सारी ऐसी दौइयां खासकर anti depressants antidepressant medicines anxiety depression की मेडिसिन जो इसक्ष्ट्र इसक्ष्ट्व डिजायर कम करती है और कई सारे लोगों को इसके side effects common हो जाते कहिए उप नहीं होते दें आपको अगर यह दौईयां दी गई है आपके डॉक्टर के दौरा तो बात कि इसकी ज़रूत है क्या इसके लावा कोई option है क्या आपको दवाई की ज़रूत है या नहीं और उनसे बात करके फिर आप उसको चेंज या बन खुद से भी चेंज नहीं करना है ठीक है यह बहुत बहुत सिंपल पहले most common चीजें हैं जो मेंन में होती है इसके अलावा भी कई सारी चीजें है जैसे कि अगर कोई मान लीजे वायागरा का निज्यूज करें आप अगर वो लेने लग जाओं गर को इतना इरेक्ष्ण आएगा कि आपका जो नॉर्म एडिक्ष्ण है वह आप में उसको मज़ा आना बं इसमें नेगेटिव अबूजिव एक्स्पीरियंस और बहुत सारे चीजें रोल प्ले करती है बहुत सारी छोटी-छोटी कीचे फीमेल के उपर इस तरीके के डालती है प्रेशर जिसके वज़े से उनकी सेक्शुल इंटेमिंट इंकाउंटर जो है एफेक्ट होते हैं और उनका लिबीडो कम हो जाता है दवाईया जैसे एंटिडिप्रेसंट वो भी लिबीडो कम करेंगी चाहे कोई भी नीर की गोली हो डिप्रेशन की गोली हो आपका लिबीडो कम करेंगी वेट गेन, सेल्फ इमेज, आपका लो एनरजी ये सारे कारण फीमेल में भी है बर्थ कंट्रोल पिल्स या मीनो पॉज बर्थ कंट्रोल लेने पर कई बार कईयों के सेक्शुल डिजायर कम हो जाते हैं और मेनो पॉज याने के आपके महिने बंद हो जाने के बाद उस उमर में जाके आपके धिरे-धिरे सारी सेक्ष की डिजायर कम होती जाती है यह सब में होता है राइट रमेंबर को पॉसिबिलिटी इस इस लाइप पिर देड इन पॉज खिय भी में मूझकिल होता है कि अग्या को तक उस पर कोई राश ना हो कोई घहाव ना हो चोट ना हो कोई फुंसी ना हो तब तक आई अगा लाएक भीट अराम से हो सकता है अगर कोई स्पेशल उल्टे सीधे रफ सेक्स हो गया कोई गलत तरीके से सेक्स हो गया कोई बहुत जादा एक्स्ट्रीम पोजिशन ठ्राय कर ली तो कभी-कभी वेजायना के अंदर त्रीयर आ सकता है अंदर ये अंदर कहीं कुछ चीरे आ सकते हैं So there are actually things stretch होने से जो female के होते हैं But then ये बहुत easily treat हो सकता है कभी-kभी बात सिर्फ lubrication की होती है कि सही मातरा में lubrication नहीं है So lubricating fluid या lubricating gel योज़ करने से काम हो जाता है So there are things which you can do about each and every problem in your sexual relationship All you need to do is locate the problem and talk to your doctor Talk to your partner first कई लोग पार्टनर कोई नहीं मताते जल्दी करो जल्दी करो जल्दी करो भूते रहते पेन हो रही है तो बताओ जो हो रहा है वो important चीज़े है So it's very very important to communicate freely with your partner about everything Partner या कोई वो थोड़ी है Right उससे का छुपाना है So get help for your low libido अगर आपका libido कम है तो डॉक्टर के पास जाओ यह सब कारण होते हैं इन सब पर काम करें तो आपके कारण ठीक हो सकते हैं कुछ चीजें अपने अभलबूतें पर शुरू कर सकते हो आप कुछ टेस्ट करवाने पड़ सकते हैं डॉक्टर के पास कुछ चीजें आप करो नंबर वन एक तो एक्सराइज करना शुरू करो एक्सराइज प्रोग्राम अपने तरफ से शुरू करिए उसके अलावा स्मोकिंग ड्रिंकिंग बन करिए जी हां स्मोकिंग ड्रिंकिंग का भी डिजायर और सेक्शल लिवीडो पर एफेक्ट परता है कोई ट्रिप प्लान करिए घुमने जाएए पार्टनर के साथ बच्चों को मत लेके जाएए बच्चों को दादा दादी के पास या कहीं छोड़ दीजे दादा दादी के पास बढ़िया से डाइड डोंट टेक यूर किट्स अलों मस्त अपना फैंश रोमांस जिंदा करिए वापस अपने लाइफ में कम्यूनिकेशन बहुत जरूरी छिरू करना शुरू करिए अपनी लाइफ में में अपनी लाइफ में करिए कि आपको रेस्ट मिल रहा हो stresses अपनी बोडी से, अपनी लाइफ से stresses कम करें, stress management के लिए, deep breathing, meditation exercise बहुत important है ये सारी चीज़े अगर आप करेंगे with the help of a doctor, you will be able to easily get out of this low libido problem in no time, that's all about low libido, if you get अगर कोई सवाल है, तो जरूर पूछे, हम आपके सवालों के जवाल जरूर देंगे, alright, thank you so much